आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में क्या रखा है कि in a common base NPN transistor the currentgain is point nine six. अब बोल रखा है कि what will be the voltage gain and power gain if output resistance is 500 kilo ohm and input resistance is 500 ohm. Okay, तो सबसे पहले मैं common base trnsistor को अगर मैं क्रिएट करूँ तो ये आपका समथिंग कुछ ऐसा होता है। ये आपका हो जाएगा एमीटर वाला पोर्शन, ये हमारा हो जाएगा बेस का पोर्शन और ये हमारा हो जाएगा कलेक्टर पोर्शन, ठीक है। और यहाँ से हम लोग को ये आपका कलेक्टर रेसिस्टेंस हो जाएगा। और इन कॉमन बेस क्या होता है, कॉमन बेस में हम लोग बेस वाले पार्ट को ग्राउंडेड कर देते हैं, ठीक है। और ये आपस में कनेक्टेड है। और ये हमारा एमीटर वाला पोर्शन है, ओके। और यहाँ पे हमारा emitter resistance, this is the emitter वाला पार्ट, तो ये आपका एमीटर रेसिस्टेंस, ये आपका कलेक्टर पार्ट है, ओके। यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ से आपका एमीटर करंट फ्लो कर रहा है, this is the base current and this is the collector current, okay, ठीक है। अब इसमें केस क्या होता है कि कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग जो इनपुट प्रोवाइड कराते हैं वो इनपुट हम लोग एमीटर वाले पार्ट से प्रोवाइड कराते हैं और जो हम लोग आउटपुट लेते हैं वो हम लोग कलेक्टर वाले पार्ट से लेते हैं, ओके। अब हमसे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या दे रखा है कि हमें voltage gain और पावर गेन निकालना है। इनफैक्ट हमें अल्फा का वैल्यू दे रखा है, अल्फा का वैल्यू दे रखा है हमारा पॉइंट नाइन सिक्स के बराबर, ओके। अब हम लोग यहाँ पे करेंगे क्या कि अल्फा का वैल्यू हमें पता है, हमें voltage gain निकालना। Voltage gain क्या होता है, जिसको ए वी से डिनोट करते हैं, आपका होता है output voltage upon input voltage होता है, ठीक है। Voltage gain output upon input. Output हमारा ये वाला पार्ट है और आउटपुट में जो वोल्टेज आएगा, यहाँ पे जो आपका करंट है, आउटपुट में जो करंट है that is the I C और आउटपुट में जो रेसिस्टेंस है दैट इज आर सी। और इनपुट हमारा एमीटर वाला पार्ट है, आपका इनपुट जो करंट है यहाँ पे इट विल बी व्हाट, तो एमीटर करंट है, तो आपका हो जाएगा आई ई और साथ में आपका हो जाएगा आर, आर ई, ओके। तो हम लोग यहाँ से ए वी को क्या लिख सकते हैं, ए वी को लिख सकते हैं आई सी बाई आई ई है, ठीक है। हम लोगों ने रिलेशन पढ़ रखा है कि आई सी जो होता है that is the alpha times होता है आपका आई ई के, तो आई सी बाई आई ई को मैं लिख सकता हूँ अल्फा, और ये हो जाएगा आपका आई सी बाई आई ई को लिख लूँगा अल्फा, और साथ में हो जाएगा आपका R C by R E के बराबर, ओके। तो जो हमारा यहाँ से voltage gain आ जाएगा it will be equal to the point nine six, और जो हमारा कलेक्टर रेसिस्टेंस है दैट इज आउटपुट वाला पार्ट क्या है हमारा, आउटपुट वाला ये आउटपुट पार्ट है और आउटपुट पे हमारा क्या है कलेक्टर रेसिस्टेंस है। तो ये आपका हो जाएगा 500 और ये किलो ओम है तो 1000 से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, डिवाइडेड बाई एमीटर वाला जो पार्ट है एमीटर वाले पार्ट में आपका रेसिस्टेंस लगा हुआ है। ये एमीटर आपका कहाँ पे? इनपुट पे है, ठीक है। तो एमीटर इनपुट पे है तो ये वाला आपका 500 ओम हमारा यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ से क्या करेंगे? 500 से 500 कैंसिल कर लेंगे तो जो हमारा voltage gain आ जाएगा it will be equal to the 96 upon hundred और इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे थाउज़ेंड से। अब डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो कैंसिल तो ये वैल्यू आपका आ जाएगा 960 के बराबर, ठीक है। अब नेक्स्ट रहेगा हमारा पावर गेन, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँगा पावर गेन, जिसको अगर मैं एपी से डिनोट करूँगा तो पावर गेन क्या आपका हो जाएगा? पावर गेन होगा आपका output power upon input power, ठीक है। अब आउटपुट पावर को क्या लिखूँगा? आउटपुट पावर को लिखूँगा मैं output potential and output current divided by input input potential and input current. अब आउटपुट अपॉन इनपुट को हम लोग क्या कहते हैं? तो आउटपुट अपॉन इनपुट को ही हम लोग कहते हैं गेन, ठीक है। आउटपुट अपॉन इनपुट को ही क्या कहते हैं? Voltage gain कहते हैं। तो हमारा जगह ए वी और आउटपुट करंट हमारा क्या है? तो आउटपुट करंट हमारा कलेक्टर करंट है और इनपुट करंट हमारा क्या है? तो इनपुट करंट हमारा एमीटर करंट है, ठीक है। तो आई सी अपॉन आई को क्या कहते हैं? आई सी अपॉन आई को अल्फा कहते हैं। तो हो जाएगा ए वी इंटू का हो जाएगा आपका अल्फा और ए वी का वैल्यू हमारा पता है 960 और अल्फा का वैल्यू हमें पता है पॉइंट नाइन सिक्स, ठीक है। अब जस्ट इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना होगा, ठीक है। तो just we have to multiply this, तो 960 इंटू का कर लेंगे पॉइंट नाइन सिक्स, तो आफ्टर सॉल्विंग जो वैल्यू आ जाएगा it will be equal to the 921.6 and this will be our final answer. Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।